दोस्तों, आज मार्केट में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। मार्केट ने बायर और सेलर दोनों को प्रॉपर मौका दिया। तो आज इंट्राडे में एग्जैक्टली कहाँ पे ट्रेड करना था, एसएल क्या रखना था और कल का दिन कैसा रहने वाला है, कल है sensex की एक्सपायरी, तो sensex, निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, एवरीथिंग डिटेल में बात करेंगे, तो आपको वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले बात करना चाहूंगी निफ्टी के बारे में, इसके बाद दोस्तों बात करें बैंक निफ्टी और sensex के बारे में, ठीक है। तो निफ्टी का ये देख सकते हैं डेली टाइम का चार्ट, और यहाँ पे एक मोरुबुजू कैंडल फॉर्म हुआ है। मीन्स कि इस कैंडल को देख के क्या लग रहा है कि आज होल डे गिरावट हुई है, बट ऐसा नहीं हुआ। इसने बाइंग का भी मौका दिया था, बाद में सेलिंग का दिया था। थोड़ा सा बात करेंगे और फिर नेक्स्ट डे के लिए बात करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों स्मॉल टाइम फ्रेम में, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे देखिए आज मॉर्निंग में क्या हुआ था, गैप अप ओपनिंग यहाँ पे हुआ था, ये देख सकते हैं क्या था, एक गैप ओपनिंग यहाँ पे हुआ था। और गैप अप के बाद मैंने एक मैसेज किया था 22,250 आज इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जब मार्केट गैप ओपन हुआ उसके बाद, ठीक है। और यदि इसके ऊपर सस्टेन किया तो यहाँ से एक अच्छा अपसाइड मूव होगा, और नहीं किया तो यहाँ से गिरावट हो सकती है। यहाँ पे सस्टेन नहीं किया और देख सकते हैं गिरावट देखने को मिली, ठीक है। अब यहाँ पे समझिएगा दोस्तों, यहाँ समझिए क्यों हमने ऐसा कहा था। तो यहाँ पे नियर रेजिस्टेंस आप चाहते तो स्टार्टिंग में सेल भी कर सकते थे, बट कोई नहीं, मूव नहीं मिला, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड दोस्तों यहाँ पे देखना, ये ये यहाँ से प्रॉपर एक अपसाइड मूव देखने को मिला, ठीक है। बहुत अच्छा हंड्रेड पॉइंट प्लस का मूव था ये, बहुत अच्छा मूवमेंट था। हमने इसको अपने प्राइवेट चैनल पे अपडेट कर दिया था। 22,150 से 22,170 क्या है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। यदि यहाँ पे सस्टेन करता है तो यहाँ पे फर्दर बाइंग होगी। आप देख सकते हैं ये क्या है दोस्तों, सपोर्ट। देखो आपको ना सारा लेवल पता होना चाहिए पहले से, मार्केट का मूवमेंट आपको नहीं पता होता, लेकिन जो लेवल है वो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ही आप ट्रेड कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या था, सपोर्ट था। फिर आप देख, देख सकते हैं यहाँ पे बाउंस बैक देखने को मिला। तो यहाँ पे ये यदि मिस भी हो गया तो ये दोस्तों यहाँ पे बहुत अच्छा बाइंग का मौका था। और सबसे इंटरेस्टिंग तो यहाँ पे था सेलिंग का, ठीक है। दो मूव निफ्टी ने बहुत अच्छा दिया, एक यहाँ पे और दूसरा यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं बेरिश लाइन पैटर्न, नियर रेजिस्टेंस, यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया मार्केट, और ब्रेकआउट के बाद देख सकते हैं यहाँ पे लोग ट्रैप हुए और बाद दोस्तों बहुत अच्छी गिरावट देखने को मिली, ठीक है। एटलीस्ट यहाँ तक आप ले सकते थे, बाद में ये और भी तेजी से गिरा जब सपोर्ट का ब्रेकडाउन हुआ then, okay. तो देखिए मार्केट में यदि आप रहते हैं, प्रॉपर टेक्निकल को फॉलो करते हैं, तो मार्केट आपको कहीं ना कहीं ट्रेड करने का मौका देता है। एक से दो ट्रेड आप लीजिए, इनफ होता है इंडेक्स के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे कल के लिए, आज का तो हो गया जो होना था। चलिए दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे कल के लिए, कल निफ्टी में किस तरीके का मूव देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे ये डेली टाइम का चार्ट है और देख सकते हैं प्रॉपर एक चैनल फॉर्म है। क्या है ये दोस्तों, चैनल यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपर बहुत अच्छा चैनल फॉर्म हुआ है।
और दूसरा बात 22,000 ये क्या है, 22,000 एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट एरिया है। ओके, तो कल यदि क्या हो, इस कैंडल का लो ब्रेक होता है, आज का जो लो था, लो की बात करेंगे तो 21,961 का, 21,961 रुपए का। ध्यान समझिएगा आप लोग, 22,000 साइकोलॉजिकल सपोर्ट जोन है, ठीक है। यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है, मींस कि आज का लो ब्रेक नहीं करता और यहाँ पे कोई बाइंग पैटर्न फॉर्म करता है, तो वापस से मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, मींस कि इंट्राडे में ये आपको बाइंग का मौका दे सकता है, ठीक है। दूसरी बात ध्यान समझिएगा, यदि ये क्या करे, सस्टेन नहीं करे, क्योंकि बाईस हजार के आसपास ही क्लोजिंग हुई है, यदि सस्टेन नहीं करे और आकर के 21,961 को ब्रेक कर दे, उसके बाद क्या होगी, उसके बाद यहाँ पे बहुत अच्छी गिरावट देखने को मिल सकती है। स्लोली मार्केट 20, स्लोली कहाँ आएगा, 21,700 से 21,600 तक ये आ सकता है। एसएल थोड़ा सा बिग है दोस्तों, ये है स्टॉप लॉस, ठीक है, लेकिन डाउन साइड में 21,700 से 21,600 आ सकता है। ओके, तो इसलिए मार्केट जब ओपन होता है, ओपन होने के बाद आप देखिए कि इंट्राडे का ट्रेंड क्या है। यदि सस्टेन करेगा तो बाइंग पैटर्न फॉर्म करेगा, पहले वो 5 मिनट पे, फिर 15 मिनट पे, फिर 30 मिनट पे, और वहां से ऊपर जाएगा। और यदि क्या करे, सस्टेन नहीं किया तो क्या होगा, इसको ब्रेक करेगा और फिर ब्रेक के बाद मार्केट में गिरावट होगी। सिंपल सी बात है, ठीक है। तो जैसा भी होगा उसके अकॉर्डिंग आप लोग ट्रेड प्लान कर सकते हैं। दोस्तों आगे बात करना चाहूंगी sensex और बैंक निफ्टी के बारे में, बट उससे पहले बोलना चाहूंगी, यदि आप लोग अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए webinar के लिए तो रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। 20 अप्रैल को क्या है, webinar होने वाला है, ठीक है। इकोनॉमिक्स का फी है 299 का, रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। 3 आवर का लाइव क्लास है जहां पे काफी कुछ सीखने को मिलेगा, रिकॉर्डिंग भी मिलेगा इसका, और इसके अलावा आपको मिलेगा 5 डे का एक्स्ट्रा क्लास, मीन्स कि आप और भी डेप्थ में सीख सकते हैं। जो मेरा मंडे टू फ्राइडे क्लास चलता है उसमें आपको सीखने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग चाहें तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे sensex के बारे में बात करना चाहूंगी। देखिए sensex भी क्या है, एक चैनल में है। क्या है, यहाँ पे देखेंगे तो ये भी एक चैनल में है ट्रेड। यहाँ पे देखिए सपोर्ट लिया बार बार, ठीक है, बिल्कुल चैनल में है। अब यहाँ पे देखिएगा 72,500 कितना, ये क्या हो गया, ये सपोर्ट एरिया है 72,450 से 72,500। ये क्या है, काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है, मीन्स कि यहां पे कोई बाइंग पैटर्न ये फॉर्म करता है, तो फर्दर यहां से मार्केट कहां जाएगा, ऊपर जा सकता है। ऐसे थोड़ा सा आवरली दोस्तों यहाँ पे 30 मिनट का देख लेते हैं। यस, कुछ भी यहाँ पे देखिए अभी पैटर्न फॉर्म नहीं हुआ है। अब यहाँ पे देखिएगा क्या होगा, 30 मिनट पे यहाँ पे बुलिश हेरामी ये फॉर्म कर सकता है। यदि इसको ऊपर जाना होगा तो ये क्या करेगा, पहले थर्टी मिनट पे यहाँ पे एक बुलिश कैंडल फॉर्म करेगा, इसको क्या बोलेंगे, बुलिश हेरामी। यदि कंफर्मेशन आती है तो फर्दर यहाँ पे एक बाइंग का मौका मिल सकता है, ठीक है। और यदि क्या हो, कंफर्मेशन नहीं आती है, मीन्स कि इस लो को क्या करे, ये ब्रेक कर दे, ठीक है। कल ये लो यदि ब्रेक होता है तो क्या होगा, डेली के अकॉर्डिंग ये दोस्तों एग्जीक्यूट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ब्रेकडाउन होगा और मार्केट यहाँ स्लोली ये नीचे देख सकते हैं, यहाँ से मुझे लग रहा है लगभग ये 71,500 से 71,300 तक स्लोली आ सकता है। लो की बात करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों लो है seventy two thousand three sixty five, seventy two thousand three sixty five. यदि ये लो ब्रेक होता है तो फर्दर स्लोली 71,500 से 71,300 भी आ सकता है, ठीक है।